कपिल शर्मा की जिंदगी में एक बार फिर चल पड़ी है विवादों की आन्दी। एक बार फिर कपिल शर्मा पर फूटा है उनके फैंस का घुसा। अपकमिंग फिल्म दग कश्मीर फाइल्स बनी है कपिल की ट्रॉलिंग का मुद्धा गुसाई फैंस ने कर डाली है कपिल शर्मा के कॉमेडी शो पर ताला लगाने की दिमाद कपिल शर्मा और विवादों का साथ अब चोली दामन का हो चला है एक विवाद खत्म हुआ नहीं कि दूसरा विवाद से रुठाए खड़ा हो जाता है और देखते ही देखते विवाद इतना बड़ा हो जाता है कि कपिल शर्मा बुरी तरहा से ट्रॉलिंग में फस जाते हैं कुछ ऐसा ही एक बार फिर हुआ है इस बार अनुपम खेर और मिथुन चक्रवर्ती स्टारर फिंदा कश्मीर फाइल्स की वज़ा से दर्शकों का गुस्सा कपिल शर्मा पर फूटा है चलिए आपको विस्तार से बताते हैं कि आखिर ये पूरा मुद्धा क्या है दरशल हाल ही में फिल्म दा कश्मीर फाइल्स के डारेक्टर विवेक अगनी होतरी से एक दर्शक ने ट्वीट करके गुजारिश की थी कि वो अपनी फिल्म को कपिल शर्मा के कॉमेडी शो में प्रमोट करें उस यूजर ने अपने ट्वीट में लिखा था विवेक सर आपकी फिल्म को कपिल शर्मा शो में प्रमोट करने की जरूरत है कपिल भाई आपने सब को सहयोग दिया है प्लीज इस फिल्म का भी प्रमोशन करें हम सब मिथुंदा अनुपम खे को एक साथ देखना चाहते हैं धन्यवाद जिसके बाद विवेक अगनी हुत्वी ने भी ट्वीट के जरिये रिप्लाई किया कि मैं ये तै नहीं कर सकता कि कपिल शर्मा के शो में किसे बुलाया जाना चाहिए ये उनकी और उनकी निर्माताओं की पसंद है कि वो किसे आमन्तृत करना चाहते हैं जहां तक बॉलिवुड का सवाल है मैं ये ही कहूंगा जो एक बार श्री बच्चन ने गांधी परिवार के बारे में कहा था कि वो राजा है और हम रंक इसके बाद एक दूसरे यूजर ने कपिल शर्मा को ट्रैक करते हुए उनसे गुजारिश की कि दह कश्मीर फाइल्स की टीम को शो में बुलाया जाए उस यूजर ने लिखा कपिल शर्मा बहुत अच्छा लगेगा इस फिल्म का प्रोमो आपके शो में देखते हैं तब ही विवेक अगनी होतरी ने ऐसी जानकारी दी कि हर कोई हैरान रह गया विवेक ने लिखा उन्होंने हमें बुलाने से मना कर दिया है क्योंकि हमारे फिल्म में कोई भी बड़ा कमर्शिल स्टार नहीं है विवेक का ये खुलासा करने की देर थी कि उसके बाद तो फैंस का ऐसा गुसा फूटा कि इस विवाद की चपेट में सिफ कपिल शर्मा और उनका कॉमेडी शो ही नहीं बलकि शो के पेडिूसर सलमान खान भी आ गए एक गुसाई यूजर ने लिखा इस फिल्म को निश्चित रूप से जोकर के शो में होने की जरूरत नहीं है ये बॉलिवुड ड्रामा से परे है तो वहीं एक दूसरे यूजर ने भी कपिल शर्मा पर अपना गुसा उतारते होई लिखा दियर कपिल ऐसा भेद भाव अस्वी कारिय है आपने फिल्म के प्रचार से इंकार किया है क्योंकि सलमान खान इस शो के निर्माता है नए भारत में लोगों की शक्ती को कम मत समझो याद कीजे कैसे लोगों के गुस्ते ने सिद्धू को आपके शो से बाहर निकाल दिया था उससे कुछ सीखो गुस्ताय यूजर सलमान खान और उनके धर्म को इस पूरे विवात में घसीटने से भी बास नहीं आए एक यूजर ने सलमान खान का नाम लिए बिना ही लिखा कपिल शर्मा जो भी है लेकिन वो भी प्रेडूसर की कच्पुतली है कश्मीर पाइल्स प्रिडूसर के खिलाफ है, प्रिडूसर कभी नहीं चाहेगा कि उसके रिलिजन के खिलाफ कोई फिल्म बने और उसके शो में फ्रमोशन हो। कुछ फैंस ने तो ना सिर्फ कपिल के शो बलकी करन जो हरामिताब बच्चन खांस और कपूर स्टार्स तक की फिल्मों का बहिशकार करने की बात कह दी। एक गुसाई यूजर ने इन सभी सेलिप्स को टैक करते होई लिखा, हमें इन निर्माताओ, अभिनेताओ यहां तक ही पूरे बॉलिवुड का बहिशकार करना चाहिए, जो मेरे धर्म और भगवान को अपनी मूवी में नीचा दिखाएगा, मजा खुडाएगा, उनको ऐसे ही लताडा जाएगा, जहां एक तरफ इस पूरे विवात की आज कपिल शर्मा के कॉमेडी शो तक पहुच चुकी है, वहीं अभी तक इस पूरे मुद्दे पर कपिल शर्मा ने चुप्पी साथी हुई है, विरो रेपोर्ट, E24